My dear student, जैसे कि आप सभी विद्यार्थियों ने अपना admit card डाउनलोड कर लिया होगा और यहाँ पे कुछ बच्चों का सेंटर भी चेंज हो चुका है, ठीक है। तो सेंटर कोड से आप लोग मिला लीजिएगा कि आप लोग का सेंटर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। वैसे अगर सेंटर चेंज भी हुआ होगा ना तो admit card यही रहेगा, admit card बदला नहीं है। जो आप लोगों ने admit card तीस तारीख को डाउनलोड किया था वही admit card है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डेट भी लिखा हुआ रहेगा दस तारीख का, ठीक है, इकतीस तारीख नहीं लिखा हुआ रहेगा, दस तारीख को ही आपका एग्ज़ाम होना था, जैसे कि आप सभी जानते हो। तो ठीक है, admit card यहाँ पे चेंजेस नहीं हुआ है, केवल सेंटर को चेंज किया है। तो आप लोग ये सेंटर कोड से मिला लीजिएगा कि आपका सेंटर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। मैं बहुत पहले भी वीडियो बना चुका हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ पर परीक्षार्थियों के लिए जो है कुछ निर्देश दिए गए हैं। तो क्या निर्देश दिया गया है, देखिए यहाँ पे हम हर एक पॉइंट्स को अच्छे से समझेंगे ताकि आपको एग्जामिनेशन हॉल में जाने के बाद किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो, ठीक। तो चलिए स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए हर एक पॉइंट्स को अच्छे से समझना है। पहला पॉइंट कहा जा रहा है, परीक्षार्थियों को अपना admit card प्रवेश द्वार तथा एग्जामिनेशन हॉल में मांगने पर निश्चित रूप से दिखाना होगा, ठीक है। तो आप लोग अपना admit card अच्छे से रख लीजिएगा, क्योंकि admit card जो है आपसे मांगा जा सकता है प्रवेश द्वार और एग्जामिनेशन हॉल में, ठीक है। अब इसके बाद देखिए सेकंड पॉइंट ये कहा जा रहा है, परीक्षार्थियों को परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से कम से कम आधा घंटा पहले परीक्षा स्थल पर पहुंच जाना चाहिए और 10 मिनट पहले परीक्षा कक्ष में अपना स्थान ग्रहण कर लेना चाहिए। अब जैसे मान के चलिए यहाँ पर देखिए पैरामेडिकल वाले बच्चों का जो एग्ज़ाम है गाइज वो यहाँ पे इकतीस तारीख को है, ठीक है, दस तारीख लिखा हुआ है बट इकतीस तारीख को हो रहा है ना। तो यहाँ पे आपका एग्ज़ाम जो है ना बच्चों ग्यारह बजे से सवा एक बजे तक चलेगा। तो आप यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि कम से कम आधा घंटा पहले आपको पहुँच जाना चाहिए, किसी भी कीमत पे आप आधा घंटा पहले पहुँच ही जाना। वैसे तो रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पर दे दिया गया है, देखिए रिपोर्टिंग टाइम आपको दिया गया होगा कि आपको उसी समय पहुँचना है। देखिए यहाँ पे रिपोर्टिंग टाइम बोल रहा है ना कि आठ बजे, तो आप आठ बजे भी जा सकते हो, ठीक है, या नौ बजे भी जा सकते हो, लेकिन हाँ साढ़े दस के पहले आपको चले जाना है, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ ये क्लियर कर दिया गया है कि परीक्षार्थियों को परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से कम से कम आधा घंटा पहले, ठीक है। अब देखिए गाइस तीसरा पॉइंट क्या कहा जा रहा है। तीसरा पॉइंट कहा जा रहा है सर कि परीक्षार्थियों को केंद्राधीक्षक यानी सेंटर सुपरिटेंडेंट तथा वीक्षकों यानी इन्विजिलेटर्स द्वारा परीक्षा अवधि में दिए गए निर्देशों का पालन करना आवश्यक है। तो वहाँ पे आपके जो भी सेंटर सुपरिटेंडेंट होंगे या इन्विजिलेटर्स होंगे वो जैसा जैसा कहते हैं तो आपको उनके नियमों का पालन करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला पॉइंट ये कहा जा रहा है सर कि यदि कोई परीक्षार्थी कदाचार या किसी अन्य परीक्षार्थी के बदले परीक्षा देने का प्रयत्न करने का दोषी पाया जाएगा तो उसे परीक्षा कक्ष से निष्कासित कर दिया जाएगा और उसके विरुद्ध जो है कानूनी कार्रवाई की जाएगी और उसकी उम्मीदवार रद्द कर दी जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि भाई किसी भी तरह का जो है अनफेयर मीन्स नहीं होना चाहिए। बहुत से होते हैं यहाँ पे मुन्ना भाई टाइप के कि जो किसी और के बदले एग्ज़ाम देते हैं, तो अगर आप ऐसा करते हुए पकड़े गए तो आपको परीक्षा से तो निष्कासित कर ही दिया जाएगा और साथ ही साथ आपके विरुद्ध जो है कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है, ठीक है। अब देखिए गाइज अगला पॉइंट ये कहा जा रहा है, परीक्षार्थियों को निर्देश किया जाता है कि उनके परीक्षा केंद्र पर वो अपने साथ डीसीसी 2022 का प्रवेश पत्र, माध्यमिक या इंटरमीडिएट परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा का admit card या कोई आई कार्ड और साथ ही साथ यहाँ पे जो है ओएमआर उत्तर पत्रक भरने के लिए नीला या फिर काली बॉल पॉइंट्स कलम और 500 ग्राम पारदर्शी पानी की बोतल, 50 एम एल हैंड सैनिटाइजर की पारदर्शी बोतल का लाना एवं मास्क लगाकर आना अनिवार्य है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ कहा जा रहा है कि भाई सबसे पहले तो आप लोग अपना ये admit card ले लीजिएगा, उसके बाद या तो आप इंटरमीडिएट का admit card ले सकते हो, ठीक है, या फिर मैट्रिक का admit card ले सकते हो, या फिर आप लोग अपना आई कार्ड जैसे आधार कार्ड हो गया है ना, पैन कार्ड हो गया, ये सब में से कोई एक ले सकते हो। यानी admit card के साथ यह एक पहचान पत्र रहना अनिवार्य है। इसके बाद देखिए अगला पॉइंट ये कहा जा रहा है सर, प्रत्येक परीक्षार्थी को ओएमआर उत्तर पत्रक को भरने के लिए परीक्षा कक्ष में दी जाने वाली प्रश्न पुस्तिका के आवरण पृष्ठों तथा ओएमआर उत्तर पत्रक के दोनों ओर छपे हुए सभी निर्देशों को जो है पूरी सावधानी के साथ पढ़ लेना आवश्यक होगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जो है अगला पॉइंट ये बोल रहा है कि परीक्षार्थियों को उत्तर पत्रक के पार्ट टू पर कहीं भी किसी प्रकार का पहचान चिन्ह बनाना वर्जित है, अन्यथा उन्हें अयोग्य माना जाएगा। तो बच्चों आपको जो भी उत्तर पत्रक दिया जाएगा है ना, यानी आंसर शीट, तो आपको उसके पार्ट टू पर जो है कोई भी प्रकार का चिन्ह वगैरह या कोई भी कुछ नहीं लिखना है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको ये बोला जा रहा है, अगला पॉइंट ये है सर कि इस प्रवेश पत्र को काउंसलिंग या इंटरव्यू के समय दिखाने के लिए सुरक्षित रखना वांछनीय है, ठीक है। यानी आप लोग इस admit card को अच्छे से रख लीजिएगा, क्योंकि admit card जो है आपके काउंसलिंग के या फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के समय काम आने वाली है, ठीक है। इसके बाद जो है अगला पॉइंट ये कहा जा रहा है यहाँ पे, किसी भी परीक्षार्थी के लिए परीक्षा कक्ष में अपने साथ calculator, sliding rule, graph paper, chart या किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण यथा Bluetooth, mobile phone, pager, ATM card, घड़ी आदि रखना वर्जित है। तो आप लोग जो है इन सब चीज़ों को मत लेकर जाइएगा। बहुत से बच्चे होते हैं वॉच ले लेंगे, घड़ी ले लेंगे, कैलकुलेटर वगैरह, है ना, तो इन सब चीज़ों को नहीं ले जाना है। इसके बाद जो है यहाँ पे देखिए दस नंबर पॉइंट्स दिया हुआ है, उसे हाईलाइट किया है, यानी हाईलाइट कहने का मतलब ये तो बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी हो जाता है। यहाँ पे दस नंबर पॉइंट में बोला जा रहा है कि परीक्षार्थी मास्क, चप्पल एवं हाफ शर्ट, और अगर गर्ल्स हो तो आप लोग कुर्ती पहनकर आवें, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी बोला है कि जो परीक्षार्थी जूता पहनकर आएंगे उन्हें परीक्षा केंद्र के परिसर में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो आप लोग जितने भी गर्ल्स और बॉयज़ हैं चप्पल पहन के जाइएगा, और अगर आप बॉयज़ हो तो हाफ शर्ट पहन लेना, और अगर आप लोग गर्ल्स हो तो कुर्ती वगैरह पहन लेना, ठीक है। साफ साफ ये क्लियर कर दिया गया है हाईलाइटेड में, ठीक है। अब देखिए इसके बाद अगला पॉइंट ये कह रहा है सर कि प्रत्येक परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष में इन्विजिलेटर के सामने निर्धारित स्थानों पर हिंदी तथा अंग्रेजी में हस्ताक्षर करना आवश्यक है। तो आपके सेंटर पे जो भी इन्विजिलेटर रहेंगे वो आपको जहां साइन करने को कहें तो आपको वहां पे करना होगा, यानी निर्धारित स्थानों पर। अब इसके बाद देखिए अगला पॉइंट ये कहा जा रहा है सर, प्रत्येक परीक्षार्थी को वितरित की गई परीक्षा पुस्तक पर छपा नंबर और संबंधित OMR सीट पर छपा बुकलेट नंबर ये समान होना चाहिए। किसी प्रकार की विसंगति होने पर परीक्षा पुस्तिका एवं OMR सीट को बदलवा लें, अन्यथा आपकी उम्मीदवारी रद्द की जाएगी। तो देखिए बच्चों यहाँ पे ये कहा जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि आपको जो भी परीक्षा पुस्तिका दी जाएगी तो उस पर जो छपा नंबर है और जो OMR सीट दिया जाएगा उस पर जो बुकलेट नंबर है वो दोनों समान रहेगा। अगर समान नहीं होता है तो आप लोग इसको बदलवा लीजिएगा, अन्यथा आपको दिक्कत हो सकता है, ठीक। अब देखिए इसके बाद जो है ये कहा जा रहा है सर यहाँ पे प्रत्येक विद्यार्थियों के लिए आवश्यक है कि वह इस प्रवेश पत्र को पाते ही इसमें अंकित सभी सूचनाओं की पूरी जांच कर लें और अगर अभ्यर्थी द्वारा भरे गए ऑनलाइन आवेदन पत्र एवं निर्गत किए गए प्रवेश पत्र में कोई भिन्नता या त्रुटि हो तो अभ्यर्थी स्वयं अपने द्वारा भरे गए ऑनलाइन आवेदन पत्र की डाउनलोडेड प्रति पार्ट ए और पार्ट बी का कॉपी निर्गत किए गए प्रवेश पत्र की लेकर जो है यहाँ पे बीसीसी बोर्ड। अब देखिए यहाँ पे ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, यहाँ पे ये कहा जा रहा है गाइस कि जब आप लोग का admit card इशू किया गया था, रिलीज किया गया था, तो बहुत बच्चों के admit card पे कोई ना कोई गलती था, यानी उन्होंने ऑनलाइन फॉर्म जब आवेदन किया था तो उसी में उन्होंने आ, बहुत बच्चे डेट ऑफ बर्थ इधर उधर भर दिए थे, गलत हो गया था, बहुत बच्चों का नेम में मिस्टेक हो गया था, एक दो अक्षर हो जाता है, तो वैसे बच्चों को ना यहाँ पे बुलाया गया था। जब आप लोगों ने admit card डाउनलोड किया था तो वैसे बच्चों के अगर admit card में कोई भी एरर था तो उनको बुलाया गया था, कब से कब तक, तो 30 से 4 तारीख तक के बीच में उनको बुलाया गया था, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है परीक्षार्थियों के लिए जो भी निर्देश था वो सभी जो है आप लोग को यहाँ पे बता दिया गया है। अब यहाँ पे देखिए बहुत बच्चों के दिमाग में एक बात चल रहा होगा कि सर मैंने पीएम और pmm दोनों का फॉर्म भरा हुआ है, ठीक है, यानी पीएम जो कि ट्वेल्थ लेवल का होता है और pmm जो कि टेंथ लेवल का होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पीएम वाले बच्चों का जो एग्ज़ाम का समय दिया हुआ है वो 11 से सवा एक दिया हुआ है, ठीक है, और pmm वाले जो बच्चों का एग्ज़ाम का टाइम दिया हुआ है वो 2 बजे से सवा चार बजे के बीच में दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए बहुत से बच्चे पीएम और pmm दोनों का भरे हैं ना, तो आपको दोनों का एग्ज़ाम देना है, और अगर आप लोगों ने केवल पीएम का भरा हुआ है तो पीएम का दीजिएगा, और अगर आप लोगों ने केवल pmm का सिर्फ ऑनलाइन फॉर्म भरे हो तो केवल pmm का देना होगा, जो कि 2 से सवा चार है, ठीक है।
तो आई होप आपको हर एक जानकारी क्लियर हो गया होगा, आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में।